Hello everyone, welcome to Blazon Mantra. मैं हूं श्रुति मिश्रा और आज मैं आपको जानकारी देने वाली हूं सहारा इंडिया से जो रिफंड मिलने वाले हैं उस प्रोसेस के बारे में। अभी तक आप सबको ये जानकारी मिल गई होगी कि गवर्नमेंट ने एक क्लेम पोर्टल लॉन्च किया है सहारा इंडिया से मिलने वाले पैसों के लिए। तो चलिए इसके बारे में थोड़े विस्तार से चर्चा करते हैं। अभी बीते 18 जुलाई को हमारे Union Home Minister Amit Shah ji ने Sahara Refund Portal, जो कि पूरा नाम है उसका Central Registrar for Cooperative Societies CRCS Sahara Refund Portal, इसको लॉन्च किया। अब यहाँ पर हमें देखना है कि कौन से ऐसे लोग हैं जिनको इस पोर्टल के थ्रू अपने पैसे वापस मिलेंगे। पहला पेमेंट जो है वो दस हज़ार रुपये का मिलेगा और वैसे इन्वेस्टर्स को मिलेगा जिन्होंने दस हज़ार या उससे ज़्यादा डिपॉजिट किया था सहारा इंडिया में। अब बात आती है कि किस तरह के डिपॉजिटर्स को रिफंड मिलने वाला है, क्योंकि सहारा में बहुत सारे लोगों ने डिपॉजिट किए हैं अपने पैसे। तो अभी जो पहला जो पोर्टल ओपन हुआ है इस फर्स्ट फेज में सिर्फ वैसे जेन्युइन और लेजिटिमेट डिपॉजिटर्स को अपने पैसे मिलेंगे जिन्होंने इन सोसाइटीज़ के थ्रू अपने पैसे सहारा में जमा करवाए थे। तो पहले सोसाइटी का नाम है Humara India Credit Cooperative Society Limited Kolkata, Sahara Credit Cooperative Society Limited Lucknow, Saharayan Universal Multipurpose Society Limited Bhopal और Star Multipurpose Cooperative Society Limited Hyderabad. तो आपने अगर इन चारों में से किसी सोसाइटी के थ्रू अपने पैसे सहारा इंडिया में जमा किए थे तो आप एलिजिबल हो अपने पैसे वापस लेने के लिए इस क्लेम पोर्टल में सारे डिटेल्स को भरकर। क्लेम करने के लिए सबसे आवश्यक जो है वो आपके पास सारे रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए। चलिए देखते हैं किन किन डॉक्यूमेंट्स की आवश्यकता पड़ेगी आपको। आपको चाहिए होगा डिपॉजिट सर्टिफिकेट या क्लेम पासबुक, ठीक है, क्लेम रिक्वेस्ट फॉर्म के साथ में। फिर अगर आपका पचास हज़ार से ज़्यादा का क्लेम अमाउंट है तो आपको आपके पैन कार्ड की भी ज़रूरत पड़ेगी। एक बैंक अकाउंट नंबर चाहिए जो कि आधार से लिंक किया हुआ हो। फिर आपका मेंबरशिप नंबर और एक मोबाइल नंबर जो कि आधार से लिंक्ड हो। अब पोर्टल में आवेदन किस तरीके से करना है वो भी देख लेते हैं, लेकिन आवेदन करने के पहले जितने भी डॉक्यूमेंट्स अभी हमने देखा वो सारे चीज़ें आपके पास होनी चाहिए। तो सबसे पहले आपको रिफंड के लिए इस पोर्टल पर जाना है, macro refund C R C S dot government dot in. ये लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगी, आप वहाँ पर क्लिक करके डायरेक्टली इस पोर्टल को ओपन कर सकते हो। जब आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे तो पोर्टल कुछ इस तरीके से ओपन होगा, ऐसा दिखेगा आपको पोर्टल का वेब पेज, और आपको यहाँ जमाकर्ता पंजीकरण पर जाकर क्लिक करना है। वहाँ पर आपको अपने आधार का सिर्फ अंतिम चार डिजिट डालना है, ठीक है, पूरा का पूरा आधार नंबर नहीं डालना है, ध्यान रखिएगा, सिर्फ लास्ट के फोर डिजिट्स आपको डालने होंगे। और आधार से लिंक किया हुआ जो मोबाइल नंबर है उसको नीचे डालने की ज़रूरत है।
क्योंकि जब आप इस मोबाइल नंबर को डालेंगे तो आपको एक ओटीपी आएगा उस मोबाइल नंबर पर, वो ओटीपी फिर आपको आगे डालना होगा, तो आपका जो पंजीकरण का प्रोसेस है, रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस है, वो कंप्लीट होगा। एक बार आपने रजिस्ट्रेशन कर दिया, आपका पंजीकरण हो गया, उसके बाद आप यहाँ जो एरो देख रहे हो स्क्रीन पर, जमाकर्ता लॉगिन पर आपको आना है। अब ये जमाकर्ता पंजीकरण जब आपका कंप्लीट हो जाएगा, उस रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करने के बाद जमाकर्ता लॉगिन को जब आपने क्लिक किया तो ये ऐसा स्क्रीन आपको दिखेगा। तो इस स्क्रीन पे आपको अपने आधार नंबर का फिर से अंतिम 4 डिजिट डालना है और उससे जुड़े मोबाइल नंबर को डालना है ताकि आपको ओटीपी प्राप्त हो, और ओटीपी जो मिलेगा वो ओटीपी डालने के बाद आप वेरिफिकेशन प्रोसेस को कंप्लीट करेंगे। और जब आप लॉगिन हो जाएंगे उसके बाद आपको क्लेम से रिलेटेड जो जो डॉक्यूमेंट्स मैंने आपको बताया इस वीडियो में, वो सारे डॉक्यूमेंट्स के डिटेल को डालना होगा जैसे जैसे बॉक्सेस खुलते जाएंगे। और उसके साथ में एक बार जब आपका क्लेम का डिटेल सारा पूरा हो जाएगा, फिर आपको अपना फोटोग्राफ लगाना होगा, साइन किया वो फोटोग्राफ और क्लेम फॉर्म दोनों वहाँ पर अपलोड करना होगा। साथ में अगर पचास हज़ार से ज़्यादा का आपका क्लेम है तो पैन कार्ड को भी अपलोड करना पड़ेगा। तो ये सारी चीज़ें आप अपने पास रख लें क्लेम का फॉर्म को online कंप्लीट करने के पहले। और जब ये पूरा प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा तो जैसा कि Amit Shah जी के द्वारा कहा गया है कि पूरा जो रिफंड प्रोसेस है वो क्लेमेंट को विद इन 45 डेज मिल जाएगा। इस पूरे वीडियो में हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और आगे आने वाली सहारा इंडिया से रिलेटेड किसी भी जानकारी को प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। Thank you.